बात मित्रों, आज इस प्यारी सी सुबह में आपका फिर से स्वागत है। ज़िंदगी में किसी से अपनी तुलना ना करें, जैसे चांद और सूरज की तुलना किसी से नहीं की जा सकती, क्योंकि वह अपने समय पर ही चमकते हैं। अपना ध्यान रखें, अपनी अंतर्निहित ऊर्जा को पहचान कर उसका उपयोग सार्थक उद्देश्य के साथ सही दिशा में करें, पूरे मनोबल से करें, तो सफलता निश्चित ही आपको प्राप्त होगी। खुश रहें, स्वस्थ रहें। आइए आज हम बात करते हैं अति महत्वपूर्ण 60 क्वेश्चंस की, 60 प्रश्नों की, जो कि आपके आने वाली उत्तराखंड की प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मदर टेरेसा को किस वर्ष नोबेल का शांति पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो मेरे प्यारे दोस्तों, मदर टेरेसा को 1950 में शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। भारतीय संविधान का निर्माण कितने समय में हुआ? तो दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लगे थे हमारे संविधान को बनने में। भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय किसको दिया जाता है? तो जेम्स विल्सन को भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय दिया जाता है। ब्रिटिश संसद में हाउस ऑफ कॉमन्स में सांसद बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? और आप सब लोग भी इस बात से परिचित होंगे कि दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद में हाउस ऑफ कॉमन्स में सांसद बनने वाले प्रथम भारतीय थे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गूगल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में लैरी पेज और सर्गे ब्रिन ने गूगल की स्थापना की थी। पुर्तगालियों द्वारा अपनी पहली व्यापारिक फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? तो कालीकट में पुर्तगालियों द्वारा अपनी पहली व्यापारिक फैक्ट्री स्थापित की गई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो मेरे प्यारे दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। पूर्ण सूर्य ग्रहण की दशा में सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो किरीट पूर्ण सूर्य ग्रहण की दशा में दिखाई देने वाला सूर्य का महत्वपूर्ण भाग है। उत्तराखंड के किस शहर में पांच स्टेडियम हैं? तो पौड़ी गढ़वाल में पांच स्टेडियम हैं। गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया था? तो 2008 में गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। उत्तराखंड में ई डिस्ट्रिक्ट योजना कब लागू की गई थी? तो 2009 में उत्तराखंड में ई डिस्ट्रिक्ट योजना लागू की गई थी। I T B T park Uttarakhand के किस शहर में स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पंतनगर में I T B T park स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में पर्यावरण मित्र योजना कब शुरू की गई थी? तो 2006 में उत्तराखंड में पर्यावरण मित्र योजना शुरू की गई थी। नगाड़े खामोश नाटक के लेखक कौन हैं? तो गिरीश तिवारी गिरदा नगाड़े खामोश नाटक के लेखक हैं। सुमन स्मृति ग्रंथ के लेखक कौन हैं? डॉक्टर भक्त दर्शन सुमन स्मृति ग्रंथ के लेखक हैं। आयरिन पंत को किस उपनाम से जाना जाता है? तो अल्मोड़ा की बेटी और पाकिस्तान की बहू आयरिन पंत के अन्य नाम है जिनसे इनको जाना जाता है। नेक्स्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि विश्वेश्वर दत्त सकलानी जी को किस अन्य उपनाम से भी जाना जाता है? तो इनका जो दूसरा नाम है वो है वृक्ष मानव। उत्तराखंड कितना सच और कितना छल के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं सुरेंद्र सिंह पांगती। जय भारत जय उत्तराखंड किसका प्रसिद्ध नाटक है? तो ये प्रसिद्ध नाटक है राजेंद्र धस्माना जी का। यदि हमें मरना ही है तो अपने सिद्धांतों और विश्वास की सार्वजनिक घोषणा करते हुए मरना श्रेयस्कर है। ये बात किसने कही थी? तो ये बात कही थी श्रीदेव सुमन जी ने। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विश्व की पहली महिला मेजर जनरल कौन है? तो विश्व की पहली महिला मेजर जनरल है माया टमटा। कुमाऊं की लक्ष्मीबाई के रूप में किसे जाना जाता है? तो कुमाऊं की लक्ष्मीबाई कहा जाता है जिया रानी को। उत्तराखंड से स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली पहली महिला कौन थी? तो उत्तराखंड से पहली महिला थी जो स्वतंत्रता आंदोलन में जेल गई थी, उनका नाम था बिशनी देवी साहा। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति कौन है? तो गोविंद वल्लभ पंत जी वो व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। आपका जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है कि उत्तराखंड उत्तराखंड से साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो सुमित्रा नंदन पंत जी हैं उत्तराखंड से, जिनको साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। रस्किन बॉन्ड की प्रथम रचना कौन सी है? तो room of the roof Ruskin Bond की प्रथम रचना है। बोरीवली से बोरी बंदर तक के लेखक कौन है? शैलेश मटियानी जी ने लिखा था, ये पुस्तक लिखी थी बोरीवली से बोरी बंदर तक। कुर्मांचल केसरी उपनाम से किसको जाना जाता है? तो बद्रीदत्त पांडे जी को कुर्मांचल केसरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड का गांधी के उपनाम से किसको जाना जाता है? तो इंद्रमणि बडोनी जी को उत्तराखंड के गांधी उपनाम से जाना जाता है। वन्यजीव संरक्षण प्रशिक्षण केंद्र उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो, तो वन्यजीव संरक्षण प्रशिक्षण केंद्र कालागढ़ में स्थित है। राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों 25 दिसंबर को राष्ट्रीय सुशासन दिवस मनाया जाता है। स्वच्छ भारत मिशन कब लॉन्च किया गया था? तो अक्टूबर 2014 में स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च किया गया था।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन सा है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक है। शेर शाह का मकबरा कहाँ है? तो काफ़ी लोग जानते भी होंगे कि सासाराम में शेर शाह का मकबरा है। शिवाजी के गुरु का क्या नाम था? तो शिवाजी के गुरु का नाम था रामदास। हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग संविधान में कहाँ किया गया है? तो संविधान की प्रस्तावना में हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? तो उच्चतम न्यायालय को संविधान का संरक्षक कहा जाता है। बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी? तो त्रिस्तरीय, जी हाँ, बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? तो जी हाँ, आंध्र प्रदेश वो राज्य था जिसका गठन भाषाई आधार पर सबसे पहले किया गया था। कनकोली कोंटी कौन था? तो इटली का एक यात्री था जिसने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्रिकेट का मक्का किस मैदान को कहा जाता है? लॉर्ड्स का जो मैदान है उसको क्रिकेट का मक्का कहा जाता है। फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो 1900 के जो पेरिस ओलंपिक गेम, गेम थे वहाँ पर फुटबॉल को शामिल किया गया था। वेवेल योजना किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? तो वेवेल योजना प्रस्तुत की गई थी 1945 में। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष भारत का जो प्रधानमंत्री हैं वो होते हैं और वर्तमान में वो सभी जानते हैं कि माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत के साथ किस देश की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो बांग्लादेश वो देश है जिसकी सबसे लंबी स्थलीय सीमा भारत के साथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमड़ी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। किन दो पर्वतों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? तो वृहद हिमालय और पीर पंजाल जो पर्वत हैं उनके बीच में कश्मीर घाटी स्थित है। भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? तो बैरन जो द्वीप है उसका उद्गम ज्वालामुखी है। आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति मत्स्य पालन से संबंधित है। कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? तो हीलियम गैस नोबल गैस कहलाती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। ओजोन छिद्र का क्या कारण है? तो हम सब जानते भी होंगे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन ही वो कारण है जो कि जिसका परिणाम ओजोन छिद्र है।
आपका नेक्स्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से भी जाना जाता है? राजेंद्र सिंह जी वो व्यक्ति हैं जिनको जल पुरुष के नाम से जाना जाता है। चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? तो सुंदरलाल बहुगुणा जी को चिपको आंदोलन का प्रणेता कहा जाता है। भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो 1972 में भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो प्लेटो ने लिखी थी रिपब्लिक पुस्तक। आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ? तो अधिनियम पारित हुआ था 2005 में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि समान वर्षा वाले क्षेत्रों को जोड़ने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? तो इस रेखा को कहा जाता है आइसो हाइट। अलकनंदा और भगीरथी का संगम कहाँ पर होता है? तो देवप्रयाग में होता है अलकनंदा और भगीरथी का संगम। सबरीमाला किस राज्य में है? तो सबरीमाला है केरल राज्य में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विश्व का कॉफ़ी पोर्ट किसे कहते हैं? तो सेंटोस को विश्व का कॉफ़ी पोर्ट कहा जाता है। बैलाडीला किस लिए प्रसिद्ध है? तो बैलाडीला प्रसिद्ध है लौह अयस्क के लिए। भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो जी हाँ, आंध्र प्रदेश वो राज्य है जहाँ पर अभ्रक का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है। भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है? तो सिक्किम वो राज्य है जिसकी सीमा नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है। मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का हार्दिक आभार और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।